A right triangle whose sides are 3 centimeter and 4 centimeter other than hypotenuse, ठीक है, एक राइट ट्राइंगल ड्रॉ करते हैं हम, जिसकी जो साइड, उसकी जो साइड्स हैं, ये राइट एंगल ट्राइंगल हो गया, ठीक है। एक साइड कितनी है, 3 सेंटीमीटर और दूसरी 4 सेंटीमीटर, ठीक है। अदर देन हाइपोटेन्यूज है तो हाइपोटेन्यूज ये हो गई। Is revolve, is made to revolve about its hypotenuse. इस हाइपोटेन्यूज को ऐसे पकड़ के और इस तरह से घुमा दो पूरा, ठीक है। तो कह रहा है वो find the volume and the surface area of the double cone so form. जब हम इसको पूरा घुमाएंगे तो कुछ ऐसा आएगा, ये, ये बनेगा, ये भी कितना होगा, 90 डिग्री। इसे ड्रॉ कर लो, ठीक है। तो ये क्या बना, एक double cone बना, ये एक कोन ये आ गया और दूसरा कोन ये आ गया, ठीक है। क्या कह रहा है वो, इसका हमें surface area find, फिगर बड़े ध्यान से बनाना, ये 3 है, ये 4 है, ये राइट एंगल, ये हाइपोटेन्यूज, हाइपोटेन्यूज के अबाउट यानी कि हाइपोटेन्यूज को स्टेशनरी रख के इसको घुमा दो तो कुछ इसी तरह से बनेगा। तो ये double cone बना, एक इधर एक इधर, ठीक है। हमें क्या, इसकी फिगर की प्रैक्टिस कर लेना, जनरली गलत हो जाती है बच्चों की, ठीक है। तो हमें क्या बताना है अब इसका surface area and volume, ठीक है। एल हमें पता है, देखो हमें क्या चाहिए, आर चाहिए और एच चाहिए। क्यों भाई, surface area के लिए एल चाहिए और आर भी चाहिए, और volume के लिए एच भी चाहिए और आर भी चाहिए, ठीक है। तो यानी कि हमें यहाँ पे फाइंड करना है क्या, एल और एच, ठीक है। एल हमें पता है, सॉरी एच और आर फाइंड करना है। तो ए बी सी और ये D. In triangle A B C, A B C में एंगल बी ए सी कितना, 90 डिग्री, तो बी सी का square equals to A B का square plus A C square, यह आया। बी सी हमें पता नहीं है, ए बी कितना है 3, 3 का स्क्वायर 9, वो कितना 4, 4 का square 16, and that is 25, root 25 B C. B C के, बी सी कितना आ गया, 5 सेंटीमीटर, ठीक है। बी सी हमारे पास 5 सेंटीमीटर आया। अब क्या करें, अब देखो बी सी कितना आया हमारे पास 5, इसको नाम दे दो क्या, पी। तो हमने मान लिया कि जो बी पी है वो कितना है, एच है, यहां से यहां तक एच, तो ये यहां से यहां तक कितना हो जाएगा, फाइव माइनस एच है ना, भाई ये पूरा फाइव है, इसे हमने एच मान लिया, तो ये कितना, फाइव में से एच को माइनस कर दो। अब यहाँ क्या करो, in triangle A P B, A P B and triangle A C B, A C B को इन्हें हम दिखाते हैं सिमिलर, ठीक है। इसे मान लो क्या angle one, angle one equals to angle one, क्यों, कॉमन। इसे मान लो ये तो टू, मतलब क्या ये नाइन्टी डिग्री होगा क्योंकि परपेंडिकुलर कट करता है ऐसे। अब ये क्योंकि देखो ये क्या है, हाइट है, और ये क्या है, रेडियस है, ठीक है। तो यहाँ पे A P B, A P B, हाँ, तो angle two equals to angle B A C, क्यों, each 90 degree. So these two triangles are similar by angle angle similarity criteria. तो B P A, triangle B P A is similar to B A C, B A C by angle angle similarity criteria. If these two triangles are similar, then the ratio of the corresponding sides are equal. लिख लो, BP upon BA equals to PA upon AC equals to BA, ठीक है, अपॉन कितना, BC। अब जरा चेक करो BP कितना है, BP H है, H, BP आ गया, BA कितना है, three equals to PA कितना है, PA। अगर हम PA की बात करें तो ये तो रेडियस होगा, इसे मान लो R, तो PA हो गया R, AC कितना है फोर, BA कितना है, BA कितना है थ्री, थ्री, और BC कितना है, हमने अभी भी निकाला था फाइव, ये आ गया। इनको सॉल्व करके हमें H भी मिल रहा है और R भी मिल रहा है। इन दोनों को साथ में रख लो, H upon three is equal to three by five, ये आया। तो H कितना आ गया, nine by five centimetre, three three या नाइन बाई फाइव, ठीक है। इन दोनों को साथ में रख लो, R upon four is equal to three by five, ठीक है। तो जो आर आया वो कितना, फोर थ्री जा ट्वेल्व बाई फाइव सेंटीमीटर, ये आ गया। हमें हाइट पता है, हमें रेडियस भी पता है, तो अब तो हम कुछ भी फाइंड कर सकते हैं यहाँ पे। तो उसने पहले हमसे पूछा है surface volume, तो Volume of double cone, double cone equals to volume of cone with R तो दोनों की सेम है, R twelve by five and H कितना, हम छोटे वाले के लिए लिख रहे हैं तो स्मॉल एच कितना आया nine by five and H कितना nine by five plus volume of cone, ठीक है, विद आर तो सेम है दोनों के लिए ट्वेल्व बाई फाइव और ये एच कितना हो जाएगा, इसे कैपिटल एच लिख लेते हैं, ठीक है, तो ये लिख लो यहाँ पे इसके लिए कैपिटल एच, ठीक है, इसकी वैल्यू लिख लो यहाँ पे। तो जो कैपिटल एच आएगा वो क्या आएगा, फाइव माइनस स्मॉल एच, यानी कि five minus nine by five, twenty five, five five जा ट्वेंटी फाइव है ना, और twenty five minus nine sixteen by five, तो कैपिटल एच कितना आ गया सिक्सटीन बाई फाइव, ठीक है। तो इसको लिख लो यहाँ पे क्या, सिक्सटीन बाई फाइव सेंटीमीटर लिख लो volume कोन के लिए one upon three pi R square H plus one upon three pi R square H, तो one by three pi R square common, small H कितना है nine by five, capital H कितना है सिक्सटीन बाई फाइव, ये आया। तो वैल्यूज रख लेते हैं, ये स्मॉल एच की कैपिटल एच वन बाई थ्री, ठीक है। अब पाई रख लो यहाँ पे थ्री पॉइंट वन फोर रख लो, ठीक है, थ्री पॉइंट वन फोर, और आर कितना है ट्वेल्व बाई फाइव, तो ट्वेल्व बाई फाइव इंटू कितना twelve by five, nine plus sixteen twenty five, twenty five upon five five, तो ये कितना आ गया फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल, थ्री फोर जा ट्वेल्व। इसे सॉल्व कर लो। इसे जब तुम सॉल्व करोगे तो क्या आएगा thirty point one four centimetre square. ये तो volume आ गया। surface area भी पूछा है, surface area वो क्या होगा, C S A of small cone plus C S A of big cone, C S A of small cone plus C S A of big cone, so that is pi R L plus pi R L. अब स्मॉल एल कितना है थ्री और कैपिटल एल कितना है फोर, तो रख लो पाई आर बाहर ले लो, small L three capital L four, तो three point one four, small R कितना है ट्वेल्व बाई फाइव, ठीक है, इंटू ये कितना, चार और तीन सात। बस इसको सॉल्व करके सेंटीमीटर स्क्वायर में लिख लेना, तो ये आ जाएगा तुम्हारा सी। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।